Class 7 maths NCERT exercise 1.3 question number 1, find each of the following products. तो यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई करके वैल्यू लिखनी है। उससे पहले Integers का मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, उसका क्या रूल है, वो हम जान लेते हैं। तो को मल्टीप्लिकेशन में क्या है, सिंपल मल्टीप्लाई हो जाएगा। सारा खेल आपका साइन का है कि प्लस का साइन आएगा या माइनस का, तो उसी को हम जान लेते हैं। अगर एक इंटीजर हमारा पॉजिटिव है और दूसरा भी पॉजिटिव है, उसे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो जो साइन आएगा वो प्लस का आएगा, ठीक है, पॉजिटिव आएगा। साइन की यहाँ बात हो रही है क्योंकि मल्टीप्लिकेशन का साइन लगा है तो मल्टीप्लाई ही होगा। अगर दोनों नंबर हमारे जो हैं वो निगेटिव हैं, उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो साइन प्लस का आएगा, ठीक है। अगर एक पॉजिटिव है और दूसरा निगेटिव है तो साइन किसका आएगा, माइनस का आएगा। अब यहाँ पर बड़े और छोटे का कोई चक्कर नहीं है, बस एक माइनस दिख गया, एक प्लस दिख गया तो प्लस और माइनस मल्टीप्लाई होके साइन माइनस का आएगा। अब चलिए हम क्वेश्चन करते हैं। ए वाला पार्ट है, 3 और माइनस वन को मल्टीप्लाई करेंगे क्या होगा, पहले तो हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री, साइन किसका आएगा, 3 से पहले प्लस का है और ये माइनस का है, प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, ये मैंने बताया, ठीक है, तो माइनस थ्री इसका हो जाएगा। बी वाले की बात कर लेते हैं, तो 1 मल्टीप्लाई होता है जिस नंबर से तो वो वही वैल्यू रहती है, यानी क्या हो जाएगा 225, और ये माइनस है यहाँ, और 225 से पहले क्या है, प्लस है, कोई साइन नहीं लगा, इसका मतलब पॉजिटिव है, तो माइनस प्लस या प्लस माइनस, ठीक है, एक प्लस और एक माइनस हो गया तो साइन हमारा माइनस का ही आएगा। सी वाले की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन करना है तो पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं। अब जैसे चाहो उसे मल्टीप्लाई कर लो, जैसे आप 21 है और 30 है, इस तरह से कर लो, फिर ये सब ज़ीरो हो जाएगा, फिर यहाँ ज़ीरो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, किसी भी तरह से आप कर सकते हो, या डायरेक्ट आप मल्टीप्लाई कर लो, ट्वेंटी वन ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ट्वेंटी वन थ्री ज़ा सिक्सटी थ्री, ठीक है, तो सिक्स थर्टी आ जाएगा। अब साइन क्या होगा, देखो यहाँ माइनस है और यहाँ माइनस, जैसे मैंने आपको बताया कि माइनस माइनस मल्टीप्लाई होके प्लस हो जाता है, तो यहाँ भी साइन क्या होगा, प्लस का ही रहेगा। डी वाला पार्ट है, माइनस थ्री हंड्रेड सिक्सटीन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करना है, तो सिंपल पहले मल्टीप्लाई कर लो, 316 ही आएगा, और माइनस और माइनस क्या होता है, प्लस होता है, ठीक है, तो प्लस लिखने की ज़रूरत है ही नहीं है, सिंपल हम 316 लिखेंगे। ई वाले पार्ट की बात कर लेते हैं, यहाँ देखो बीच में ज़ीरो आ रहा है, और कितना भी बड़ा नंबर हो, कितने भी ढेर सारे नंबर हो, अगर एक ज़ीरो उसमें मल्टीप्लाई हो गया तो बड़े से बड़ा नंबर, छोटे से छोटा नंबर सब क्या हो जाता है, ज़ीरो हो जाता है, ठीक है, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, सिंपल ज़ीरो। एफ वाले पार्ट की बात कर लेते हैं। अब यहाँ देखो आप पेयर बना के कर सकते हो, यानी पहले माइनस ट्वेल्व और माइनस इलेवन को सॉल्व कर लो, फिर जो वैल्यू आए उसको 10 से कर लो, या आप ऐसे भी कर सकते हो माइनस इलेवन और 10 का पेयर बना लो, जो वैल्यू है उसे माइनस ट्वेल्व से कर लो, ठीक है, जैसा आपको ईजी पड़े। तो हम क्या करेंगे, माइनस ट्वेल्व और माइनस इलेवन को मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो ट्वेल्व इलेवन का क्या होता है, वन थर्टी टू होता है, और देखो यहाँ भी माइनस है और यहाँ भी माइनस है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ये हमारा 10 है, इससे मल्टीप्लाई करना है, तो 10 से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है, बस एक ज़ीरो बढ़ जाता है, तो 1320 ये हो गया।
जी वाला पार्ट देख लेते हैं। इसमें भी हम क्या करेंगे, पहले नाइन और माइनस थ्री को मल्टीप्लाई कर लेंगे। नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन होता है और नाइन क्या है, पॉजिटिव है और ये निगेटिव है, प्लस माइनस क्या होगा, माइनस का साइन आ जाएगा और यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे, माइनस सिक्स है। अब ट्वेंटी सेवन और सिक्स को सिंपल पहले मल्टीप्लाई कर लो, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू का टू आ गया, फोर कैरी, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और फोर सिक्सटीन हो जाएगा, वन सिक्सटी टू हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, वन सिक्स टू। अब साइन की बात कर लें, ये भी माइनस है और ये माइनस है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो वन सिक्सटी टू इसका आंसर हो गया। एच वाले पार्ट की बात कर लेते हैं। यहाँ पहले इन दोनों को सॉल्व कर लेते हैं हम। एटीन फाइव ज़ा नाइन्टी होता है और माइनस और माइनस क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, तो ये सिंपल नाइन्टी हो जाएगा मल्टीप्लाई बाई माइनस फोर। अब नाइन्टी को फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आएगा, थ्री सिक्सटी आएगा और नाइन्टी क्या है हमारा पॉजिटिव है और उसके पहले हमारा निगेटिव है, प्लस माइनस क्या होगा, साइन आपका माइनस का आएगा, यानी माइनस थ्री सिक्सटी। अब एक और चीज़ यहाँ पर समझ लो कि जैसे हम क्या कहते हैं कि माइनस और माइनस इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा क्या आता है, प्लस आता है, यानी दो माइनस मिलते हैं तो साइन प्लस का बनाते हैं। ठीक इसी तरीके से अगर हम चार माइनस है उसको मल्टीप्लाई कर दें तब क्या होगा, देखो ये दोनों मिलके क्या बना लेंगे प्लस, और ये दोनों मिलके बना लेंगे प्लस, फिर प्लस और प्लस को मल्टीप्लाई करेंगे जैसे कि मैंने पहले रूल बताया था, तो साइन क्या होता है पॉजिटिव। यानी अगर चार आपके निगेटिव Integers हैं, सबके पहले माइनस माइनस लगा है, तो भी क्या होगा, मल्टीप्लाई करने पे जो साइन आएगा वो पॉजिटिव आएगा। इसी तरीके से अगर सिक्स आपके पास निगेटिव Integers हैं तो उनका मल्टीप्लिकेशन में भी टोटल साइन किसका आएगा, पॉजिटिव का आएगा। तो हम यहाँ से ये कह सकते हैं कि हमने हमारे पास दो निगेटिव हैं या चार हैं या छः हैं, इसी तरह से चलता जाएगा। तो ये सब क्या है, इवन नंबर्स हैं। तो इवन टाइम्स अगर हमको माइनस दिख गया तो आंसर में जो साइन आएगा वो प्लस का आएगा, ठीक है। यानी अगर इवन है तो आंसर में साइन आपका प्लस का आएगा। अगर एक बार दिख रहा है, तीन बार, पांच बार इस तरह से ऑड दिख रहा है तो साइन आपका क्या आएगा, निगेटिव आएगा, ठीक है। इसको आप नोट डाउन कर लो। इससे फ़ायदा ये होगा कि आपको साइन की टेंशन नहीं होगी, सिंपल आप साइन गिन लोगे कितने माइनस हैं, उसी हिसाब से आप मेन आंसर में जो आपका साइन आएगा वो पता कर लोगे और फिर आपको सिर्फ मल्टीप्लाई करना होगा। अब देखो मैं आपको एग्जाम्पल से बताता हूँ। जैसे यहाँ पर एक माइनस है तो साइन हमारा क्या आ रहा है, एक माइनस। यहाँ पर हमारे दो माइनस हैं तो साइन में क्या आ रहा है, प्लस आ रहा है। प्लस को तो हम लिख के दिखाते नहीं है। बी वाले में देख लो एक माइनस है तो माइनस दिख रहा है। यहाँ पर हमारे दो माइनस है तो आंसर में क्या आ रहा है, प्लस। यहाँ पर भी दो माइनस है, यहाँ तो खैर जीरो आ रहा था क्योंकि जीरो मल्टीप्लाई हो रहा है। इस वाले में देखो दो माइनस है तो आंसर क्या आ रहा है हमारा, प्लस में आ रहा है। यहाँ पर दो माइनस है, आंसर प्लस में आ रहा है। यहाँ पर हमारे तीन माइनस हो गए, ऑड हो गए, तो हमारा क्या होगा, जैसे मैंने बताया माइनस होगा तो यहाँ माइनस आ गया। आई वाला पार्ट देख लेते हैं, इन दोनों को सॉल्व कर लेते हैं और इन दोनों को सॉल्व कर लेते हैं। तो वन टू ज़ा टू हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाई थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा और ये माइनस है और यहाँ पर फोर क्या है, पॉजिटिव है, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा।
अब इसे एक बार और सॉल्व कर लो। टू और ट्वेल्व को हमको मल्टीप्लाई करना है, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, तो हमारा क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फोर हो जाएगा। टू हमारा पॉजिटिव है और ये निगेटिव है, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो माइनस ट्वेंटी फोर आ गया। जे वाले पार्ट की बात कर लेते हैं, यहाँ भी क्या करेंगे, इन दोनों को सॉल्व कर लेंगे अलग और इन दोनों को सॉल्व कर लेंगे अलग। सिक्स थ्री ज़ार एटीन हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाई टू वन ज़ार टू, माइनस माइनस प्लस, एटीन टू ज़ार थर्टी सिक्स हो जाएगा। अब यहाँ देखो जो मैंने आपको बताया था कि कितने माइनस हैं आप गिन लो, एक दो तीन चार, चार है यानी इवन है, तो हमारा आंसर में क्या होगा, साइन पॉजिटिव का होगा, इसीलिए देखो थर्टी सिक्स हमारा पॉजिटिव में आ रहा है। अब इसमें क्या करना पड़ेगा, आपको साइन पता चल गया, डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर सकते हो। सिक्स थ्री ज़ार एटीन, एटीन टू ज़ार थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स वन ज़ार थर्टी सिक्स, ऐसे कर सकते हो, एक ही स्टेप में हो जाएगा। और भी क्वेश्चन के सोल्यूशंस की वीडियो देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको chapterwise Playlist का लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके देख सकते हो। Okay, thank you.